नमस्कार मैं जीशान जावेद आप देखने हैं न्यूस नेटवर्ग ठुड़े हैं रीवा के पहाडिया में एके क्रित ठोस अफसिस प्रमंदन परियोजना के तहर बिजली बनाने का काम लगभग अंतिन चरण में पहुचा कलेक्टर रीवा ने आज वेस्टू एनर्जी प्लांट का निरिक्षण किया 15 अगस तक सभी निर्माट पूरा करके बिजली उत्पादन सुरू करने के दिये निर्देश हम आपको बता दें रीवा के पहाडिया में नगरी निकाय नगर निगम के कचले से बिजली बनाई जाएगी यहाँ पर लगबग 6 मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाएगा आज रीवा कलेक्टर स्रीमती प्रतिभापाल ने पहाडिया में जाकर वेस्टू एनर्जी प्लांट का निरिक्षण किया वहाँ पर उपस्थित अधिकारी कर्मचारियों को काम तेजी से पूरा करने की नसीहत दी इस दोरान नगर निगम कमिशनर श्रीमती संस्कृती जैन तता पहाडिया प्लांट के अधिकारी गण उपस्थित रहे माना जा रहा है पिछले काफी अर्थे से वेस्टू एनर्जी सेंस के तहट बिजली बनाने का काम यहाँ पर प्रोग्रेस था अब निर्मालकार अंतिम चरण में है यह माना जा रहा है इसी साल अगस्थ तक बिजली बनाने का काम यहाँ पर पूरा किया जा सकता है 6 माइकावाट बिजली बनेगी उससे रीवा की जनता को काफी लाप मिलने वाला इस बारे में हमने वेस्ट टू एनरजी सेयंत कब से प्राराम होगा लेकर कलेक्टर रीवा स्रीमती प्रतिभापाल से बात की आईए आपको सुनाते हैं उन्होंने क्या कुछ कहा अपना जो रीवा क्लस्टर का वीस्ट एनरजी प्लांट है इसका विजिट आज से भी लोगों ने किया है और उसमें देखा गया है कि जो कमेंसिंग की डेट है वो बहुत पास आ गई है और काम लगभग अंतिम चरण की ओर है सभी काम पिनिशिंग की और चल रहे हैं हम लोग यह पिक्षा कर रहे हैं कि अगस्त महिने में पहली फीड यह प्लांट ले लेगा कच्रे की और इससे ना सरफ रीवा नगर निंगम को बलकि आसपास की रीवा और सतना की भी वाकी युल वीस्ट को भी इससे फाइदा मिले और इन पार्ट्स को टेरी का टेरी तासुझत है कर दो बार्ट्स को टेरी ना सरफ प्लांट लेगा का टेरी का पार्ट्स की लिदा काई से लेगा कच्रे की ओने पार्ट्स को बलकि रखे टेरी का टेरी बार यह पाल कि एससा झाल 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 झाल